Hello friends, welcome back in our channel Agri Mantra, changing the way of thinking. आज हम बात करने वाले हैं ट्वेंटी सिक्स ऑफ October 2024 के इम्पोर्टेंट एग्रीकल्चर करंट अफेयर, जो आपके आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। जैसे NABARD, AFO, agriculture technical assistant ऐसे एग्जाम हैं जहां पर एग्रीकल्चर से करंट अपडेट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं या फिर एग्रीकल्चर जीके से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। इसीलिए आपको एग्रीकल्चर में जितनी भी अपडेट आ रही हैं उनसे आपको खुद को अपडेट रखना है, जो कि बहुत ज़रूरी है। इसीलिए हम बात करने वाले हैं आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। सबसे पहले बात करेंगे आज का special current affair. First, need to enhance collaboration between India JICA. JICA मतलब होता है Japan International Cooperation Agency in farm sector agri secretary. तो जो एग्रीकल्चर के हमारे सेक्रेटरी हैं मिस्टर देवेश चतुर्वेदी, उन्होंने बोला है कि हमको कोलैबोरेशन बढ़ाने की ज़रूरत है between India and JICA. Farm sector की बात हो रही है। डिटेल में बात करेंगे। Agriculture secretary Devesh Chaturvedi on Friday pitch for further collaboration between India and Japan International Cooperation Agency JICA in farm and allied sector. हमारे फार्म और अलाइड सेक्टर में जीका और इंडिया का जो कोलैबोरेशन है वो और बढ़ना चाहिए, ये बात कही है देवेश चतुर्वेदी ने, जो कि एग्रीकल्चरल सेक्रेटरी हैं। आगे बात करेंगे तो JICA has express interest in collaboration for integration of cutting edge technology. तो जीका ने भी इंटरेस्ट दिखाया है भारत के साथ कोलैबोरेशन करने में रिगार्डिंग जो कटिंग एज टेक्नोलॉजी है एग्रीकल्चर में, जैसे ड्रोन बेस्ड एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी और artificial intelligence based agricultural technology, जो कि इंडियन मार्केट में या इंडियन एग्रीकल्चर में देखने को मिलती हैं, उस फील्ड में जीका ने इंटरेस्ट दिखाया है कि वो आगे बढ़ने को तैयार है या आगे बढ़ना चाहता है। और भारत भी कोशिश कर रहा है कि जो साझेदारी है, जो कोलैबोरेशन है, वो कहीं ना कहीं और ज़्यादा बढ़े। जो पिछली जो साझेदारियाँ चली आ रही हैं, कोलैबोरेशन चले आ रहे हैं, और उससे आगे बढ़कर जीका और भारत की जो कोलैबोरेशन है वो बढ़कर आए और एग्रीकल्चर में और ज़्यादा टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ हो। आगे बात करेंगे तो यहाँ पर ऑफिशियल स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग टकुरो टाक्यूची, जो कि चीफ रिप्रेजेंटेटिव हैं जीका के, उन्होंने एग्रीकल्चर यहाँ पे विजिट किया है, एग्रीकल्चर का फील्ड देखा है, एग्रीकल्चर के बारे में चीज़ें जानी हैं और वो आगे कोशिश कर रहे हैं कि हम कोलैबोरेशन को बढ़ाएंगे ताकि एग्रीकल्चर फील्ड में उनको भी सफलता मिल सके। आगे बात करेंगे तो मिस्टर देवेश चतुर्वेदी जो कि एग्रीकल्चर सेक्रेटरी हैं, उन्होंने वहाँ के जो चीफ रिप्रेजेंटेटिव हैं, ठीक है, टाकिउची, उनको यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेट बोला है क्योंकि अभी हाल ही में रिसेंट अपॉइंट किए गए हैं वो जीका के चीफ रिप्रेजेंटेटिव इंडिया में, ठीक है। और उन्होंने ये बात कही है कि वो कोलैबोरेशन चाहते हैं इंडिया और जीका के बीच में एग्रीकल्चर और एलाइड सेक्टर में। एग्रीकल्चर सेक्टर भी है, साथ साथ एलाइड सेक्टर में भी वो कोलैबोरेशन को बढ़ाना चाहते हैं। तो इस तरीके से एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से और इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो न्यूज़ है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे बात करेंगे तो यहाँ पर सेक्रेटरी ने एम्फेसाइज किया है कि जो स्टेट्स हैं उनका क्रिटिकल रोल है एग्रीकल्चर को आगे ले जाने में, उसके डेवलपमेंट के लिए। और अभी हाल ही में कई सारे ऐसे जीका एसोसिएट असिस्टेड प्रोजेक्ट हैं जो फ़िलहाल हिमाचल, उत्तराखंड और हरियाणा में चल रहे हैं। तो कहने वाली बात है कि यहाँ से क्या होगा कि एग्रीकल्चर फील्ड को एक नई दिशा मिलेगी और जहाँ पर जो आपकी कटिंग एज टेक्नोलॉजी है, जैसे ड्रोन हो गया, एआई हो गया, आईओटी हो गया, ये ऐसी चीज़ें हैं जो एग्रीकल्चर में दिन रोज़ देखने को मिल रही हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो न्यूज़ है वो पॉजिटिव है और हमें इसकी जानकारी रखनी चाहिए कि एग्रीकल्चर फील्ड में जीका की क्या फुल फॉर्म है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एग्रीकल्चर सेक्रेटरी कौन है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। किस लिए की जा रही है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ड्रोन और एआई बेस्ड टेक्नोलॉजीज़ के लिए की जा रही है। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट है जहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, सेकंड करंट अफेयर पंजाब से है। Farmer to hold chakka jam in four locations over demand including paddy procurement. तो पंजाब के किसानों ने आज चक्का जाम किया, फोर नेशनल हाईवे को ब्लॉक किया रिगार्डिंग पैडी प्रोक्योरमेंट। एक तो पैडी की जो खरीद हो रही है वो उनके हिसाब से नहीं हो रही है, जैसे पिछले साल होती थी या और साल होती थी, उस हिसाब से देखने को नहीं मिल रही है। और दूसरा कुछ और भी डिमांड है किसान की, वहाँ के किसानों की, जिसके तहत चार नेशनल हाईवे को ब्लॉक किया गया है किसानों के द्वारा, किसान यूनियन के द्वारा। डिटेल में बात करेंगे तो farmer in Punjab on Saturday began a sit down protest at Phagwara main Chowk, Kapurthala district. तो कपूरथला डिस्ट्रिक्ट के फगवाड़ा मेन चौक पे किसानों ने, पंजाब के किसानों ने बैठकर प्रोटेस्ट धरना अपना शुरू कर दिया है। और ये वन डे प्रोटेस्ट था अगेन गवर्नमेंट, ये जो वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट है उसके अगेंस्ट में था। To press for various demand, कुछ डिमांड है उसको उन्होंने वहाँ पे दिखाया है, बताया है कि हमारी ये डिमांड है। और उसके साथ साथ टाइमली पैडी प्रोक्योरमेंट हो सके, ये भी उन्होंने इंक्लूड की है। इस डिमांड को भी उन्होंने अपनी डिमांड लिस्ट में डाला है कि टाइमली पैडी का प्रोक्योरमेंट होना चाहिए। भारतीय किसान यूनियन क्रांतिकारी Punjab which is organise the protest at the Plan to block four national highway. तो यहाँ पर जो संघ है, भारतीय किसान यूनियन है, उन्होंने ये बात कही थी कि हम लोग चार नेशनल हाईवे को ब्लॉक करने जा रहे हैं ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर, मतलब आज के दिन। तो आज ही के दिन चार पॉइंट जो हैं वो ब्लॉक किए गए। सुरजीत सिंह पुल ने ये बात कही है, जो कि प्रेसिडेंट हैं भारतीय किसान यूनियन क्रांतिकारी के, ठीक है। अब बात आती है कि कौन-कौन से यहाँ पे ऑर्गेनाइज किए गए, किस किस प्लेस पे चक्का जाम किया गया। तो जो रोड ब्लॉक हुए हैं या फिर चक्का जाम जिसको बोलते हैं, ये ऑर्गेनाइज किया गया चार मुख्य जगह पे, जिसमें आपके संगरूर है, मोगा है, फगवाड़ा है और बाटला है। इन चार जगहों पर चक्का जाम किया गया किसानों का अपनी मांगों को लेकर। और उन्होंने ये बात कही है कि ये जो ब्लॉकिंग है रोड्स की, हाईवे की, ये भी कंटिन्यू जारी रहेगी अगर डिमांड उनकी नहीं सुनी जाती है या डिमांड नहीं मानी जाती है, ये भी उन्होंने यहाँ पे बात कही है। मीनवाइल भारतीय किसान यूनियन के जो स्पोक पर्सन है राकेश टिकैत, उन्होंने भी ये बात कही है कि प्रोटेस्ट चलता रहेगा और केवल अभी फ़िलहाल ये है पंजाब के फार्मर्स के द्वारा ही होगा और पंजाब में ही होगा, ठीक है। ये भी बात यहाँ पे की गई है कि पंजाब के अंदर ही ये प्रोटेस्ट आपको देखने को मिलेगा। जो स्पोक पर्सन है राकेश टिकैत जी बीकेयू के, उन्होंने ये बात कही है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि पराली जलने पे कई सारे मुकदमे किसानों पे हुए हैं, कई सारों, कई किसानों को एफ आई आर भी हुई है, कई किसानों से जुर्माना वसूला गया है। तो कई सारे ऐसी डिमांड है किसानों की कि वो उस पर क्लियर कट बात करना चाहते हैं किसान और आपके जो गवर्नमेंट है उनके बीच में। तो वो चाहते हैं कि गवर्नमेंट उनकी बात सुने, उनकी डिमांड माने, तब वो इस प्रोटेस्ट को बंद करेंगे। तो देखते हैं फ्यूचर में क्या होता है। फिलहाल एक दिन का प्रोटेस्ट सक्सेसफुली उन्होंने किया और चार नेशनल हाईवे को उन्होंने ब्लॉक किया। यहाँ तक आपको समझ में आया होगा, उम्मीद करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना। अब बात करेंगे एक और इम्पोर्टेंट और last current affair, investment in agriculture set to boost productivity in Rajasthan. Rajasthan में जितना इन्वेस्ट होगा उतना ही एग्रीकल्चर में राजस्थान की जो प्रोडक्टिविटी है वो बूस्ट करेगी। Investment in the agriculture and related sector is set to boost mechanization and productivity in Rajasthan as a memorandum of understanding worth rupees nineteen thousand four hundred ninety seven crore receive हुए हैं। उन्नीस हज़ार चार सौ सत्तानवे करोड़ के एमओयू रिसीव हुए हैं, जो कि आठ सौ बासठ इन्वेस्टर, अलग अलग इन्वेस्टर से वो पैसा आया है। और ये आया किस में है आपको पता होगा, कभी rising Rajasthan global investment summit 2024 आने वाला है, उससे पहले ये जो पैसा है वो रिसीव हुआ है राजस्थान को, जिससे क्लियर तौर पर कह सकते हैं कि जो प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ेगी। एग्रीमेंट साइन हुए हैं अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से एग्रीकल्चर ग्रोथ करने के लिए, ऑर्गेनिक फार्मिंग को आगे बढ़ाने के लिए, हॉर्टिकल्चर को आगे बढ़ाने के लिए और एनिमल हस्बेंड्री को आगे ले जाने के लिए भी अलग अलग डिस्ट्रिक्टों से पेपर साइन हुए हैं।
समिट जो है वो स्टार्ट होगा आपका जयपुर में दिसंबर नाइन टू इलेवन, नौ दस ग्यारह दिसंबर का ये समिट होने वाला है और ये अट्रैक्ट करेगा अलग अलग ग्लोबल इन्वेस्टमेंट, इनोवेशन और पार्टनरशिप्स को। The bureau of investment promotion जो है वो इस बार नोडल डिपार्टमेंट बनाया गया है इस समिट का। तो कहने की बात है कि पैसा जो है राजस्थान के लिए काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में मिल रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि राजस्थान की जो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ेगी और एग्रीकल्चर की दिशा वो और क्लियर होगी और दशा और सुधरेगी। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियरली समझ में आई होंगी। अब बात करेंगे आज के स्पेशल क्वेश्चन की। उससे पहले बात कर लेते हैं पिछले वीडियो में पूछे क्वेश्चन के आंसर के बारे में। क्वेश्चन था the National Dairy Research Institute NDRI located option Karnal सही है इसका। अब बात करेंगे आज का स्पेशल क्वेश्चन जिसका सही आंसर आपको कमेंट सेक्शन में लिख के भेजना है। आईसीआर का National Research Centre for Grape कहाँ पर है? ऑप्शन चार आपको दे रखे हैं, एक ऑप्शन सही है। जल्दी से टाइप कीजिए आंसर और भेज दीजिए हमारे चैनल पर। हम आपके वैल्यूएबल कमेंट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। मिलते हैं एक और इम्पोर्टेंट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।